हेला दोस्त, मैं प्रिती आपकी दोस्त और आप दिखरें अंप्रिती वाइस दोस्तों मैं आपको एक कहानी सुनाने जारी हूँ वेक कहानी है हाती और सेर की दोस्तों अगर ये कहानी आपको अच्छ लगे तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब पर लिजेगा दोस्तो आप यह कहानी अंग तक दिखिएगा और ध्यान से सुनिएगा बहुत मजाएगा तो चलिए दोस्तो आप कहानी सुक्रते हैं एक बार एक जंगल में एक से अकीला वेठा हुआ था वह अपने बारे में सूच रहा था कि मेरे पास तो तेजधारदार मजबूत पंजे और ताथ है साथ ही मैं एक बहुत ही तागतवर जानवर भी हूँ लेकिन फिर भी जंगल की सारे जानवर हमेशा मोर की ही तारिफ क्यों कते रहते हैं द्रासर शेर को इस बात से बहुत जलन मैसूस होती थी कि सभी जानवर मोर की तारिफ करते थे जंगल की सभी जानवर कहते थे कि मोर जब भी अपने पंग पहला कर नासता है तो वह बहुत सुन्दर लगता है यही सब सूचकर शेर बहुत दुखी हो रहा था वह सूच रहा था कि इतना तावित बर होने और जंगल का राजा होने पर भी कोई इसकी तारिफ नहीं करता है ऐसे में उसकी इस जीवन का क्या मुतलब है तभी वहां से एक हाथी जा रहा था उसने पूछा तुम्हारा शरीर इतना बड़ा है और तुम तागत वर भी हो फिर भी इतने दुखी क्यों हो तुम्ही क्या परिशानी है दुखी हाथी को देखकर सेर ने सूचा कि क्यों ना मैं इस हाथी के साथ अपना दुख वाट लो उसने आगे कहते हुए हाथी से पूछा कि क्या इस जिंगल में ऐसा कोई जानवर है जिससे तुम्ही जलन होती हो और वह तुम्हें हाने पहुँचाता हो सेर की बात सुनकर हाथी ने कहा जिंगल का सबसे छुटा जानवर भी मुझे जैसे बड़े जानवर को परिशान कर सकता है सेर ने पूछा वह कौन सब छुटा जानवर है हाथी ने कहा महराज वे जानवा चीटी है वे इस जिंगल में सबसे छूटी है लेकिन जब भी वे मेरी कान में घुशती है तो मैं दर्द के मारे पागल हो जाता हूँ हाथी की बात सुनतर सेर को समझ में आ गया कि मुर्द तो मुझे चीटी की तरह फरेशान भी नहीं गरता फिर भी मुझे उससे जलन होती है इस सब्सक्राइब ने सभी प्राणियों को अलग अलग खौमिया और खुबया भी दिया इसी वज़ा से सारे प्राणी एक जैसे ही तागतवर यकंजूर नहीं हो सकते इस तरह सेर को यह समझ में आ गया कि उस जैसे तागतवर जानवर में भी खुबयों के साथ कम्या हो सकते है इससे सेर के मन में उसका खोया हुआ आत्म विश्वास फिर से बढ़ गया और उसने मोर से जलन करना बंद कर दिया दोस्तो हम इस कहानी से यह सिख मिलती है कि हम कभी भी किसी की खुबी देखकर उससे नहीं जलना चाहिए क्योंकि हम सभी के अलग-अलग खुबियां और खामियां होती है दोस्तो अगर ही कहानी आपको पसंद आई होगी तो कुमेंट करके जरूर बताईएगा इस लाइक और चेनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा